Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी को स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे। देखो, अभी के टाइम में अगर बात करें तो ग्रुप डी एनटीपीसी का जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो साथ में नई वैकेंसी को लेकर हर कोई जो है वेट कर रहा है। अधिकतर स्टूडेंट यहाँ पर वेट करें कि ग्रुप डी का रिजल्ट आए, एनटीपीसी का प्रोसेस क्लियर हो, या फिर बहुत सारे स्टूडेंट वेट करें कि भाई न्यू रिक्रूटमेंट का कोई ना कोई नोटिफिकेशन आ जाए ताकि फर्दर आगे वो लोग तैयारी में लग सकें। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी, वैकेंसी बहुत जल्द आएगी, आपको ये भी मैं बताने वाला हूँ। लेकिन उससे अलावा एक यहाँ पर जो सवाल पूछा जा रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया अपनी पिछली वीडियोज़ में भी कि नॉर्मली जो आपके डाउट्स रहते हैं, जो कॉमन डाउट्स रहते हैं, उनको मैं अपने वीडियो में लेता हूँ। तो एक कॉमन डाउट आ रहा है पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर। कुछ स्टूडेंट का मेरे पास कमेंट आया कि सर हमारे मार्क्स तो बहुत अच्छे हैं, इवन सेवेंटी प्लस उनके रॉ मार्क्स बन रहे हैं, लेकिन उन्होंने पहली प्रेफरेंस पे किसी ना किसी कारण से ट्रैकमैन को दे दिया है। तो अब उनको डर सता रहा है कि भाई इतने अच्छे नंबर लाने के बाद भी उनको ट्रैकमैन की जॉब करनी पड़ेगी। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको पहले क्लियर कर दूँ कि जो आपका पोस्ट प्रेफरेंस होता है ना, सिर्फ उसी के आधार पर आपको पोस्ट नहीं मिलती है, उसके अलावा आपके मार्क्स, आपका medical standard, number of post, बहुत सारी चीज़ों को जोड़ के, या आप कह सकते हैं कि सारे फैक्टर्स को मिला के ही आपको एक पोस्ट दी जाती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो आप पोस्ट प्रेफरेंस देते हैं वो हंड्रेड परसेंट ये आपका प्रूव नहीं करती है कि उसी के अकॉर्डिंग आपको पोस्ट मिलेगी। तो पहली चीज़ तो ये है कि जिन्होंने पहले पे ट्रैकमैन दिया है वो ज़्यादा परेशान ना हो। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, अगर ट्रैकमैन आपको मिल भी जाती है तो यहाँ पर उसमें कोई बड़ा इशू नहीं है। जब आप लोग जो है म्यूचुअल ट्रांसफर लेते हैं तो पोस्ट आपकी चेंज भी हो जाती है। उसके रिगार्डिंग में एक सेपरेट वीडियो में आपको बताऊंगा, एक दो तरीके ऐसे हैं जहां से आप पोस्ट को चेंज कर सकते हैं। तो पहले तो मन से ये डाउट निकाल दो। दूसरा, यहाँ पर क्या पोस्ट प्रेफरेंस बदल सकते हैं, तो देखो आपको आगे ऐसा कोई मौका नहीं मिलेगा कि आप प्रेफरेंस को चेंज कर सकें। साथ ही यहाँ पर जिन लोगों ने ट्रैकमैन को नीचे भरा है वो ऐसा भी ना सोचे कि उनको ट्रैकमैन नहीं मिलेगी, उनको ट्रैकमैन मिल सकती है। बेसिकली यहाँ पे सारा खेल ट्रैकमैन का ही है। काफ़ी लोग जो है ट्रैकमैन की पोस्ट नहीं लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप इस चीज़ को ज़्यादा माइंड मत कीजिए कि कौन सी पोस्ट आपको मिलेगी। आज के टाइम में आपको एक पोस्ट मिल जाए वही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। बाकी इसके रिलेटेड कोई क्वेरी आपकी होगी तो कमेंट बॉक्स में आप लिख देना। दूसरा यहाँ पर सवाल है ग्रुप डी एनटीपीसी वालों के लिए अच्छी खबर क्या है, न्यू रिक्रूटमेंट को लेकर अच्छी खबर क्या है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखो, कल से बहुत सारे चैनल्स ने आपको ये आर्टिकल तो पढ़ के सुना दिया कि भाई इस तरह से जो है रेल मंत्री जी ने बयान दिया है कि अगले एक दो सप्ताह में हम जो है वन पॉइंट फोर फाइव लाख जो है वो नौकरियां प्रदान करेंगे। ये पढ़ के तो आपको सभी ने सुना दिया, मैं आपको पढ़ के तो नहीं सुनाऊंगा, लेकिन इसके पीछे का लॉजिक मैं आपको बताऊंगा। देखो, जो यहाँ पर आप लोगों ने देखा है रेलवे हो या कोई भी हो, अभी सभी क्या है मिशन मोड में चल रहे हैं, नई भर्तियां निकालनी है, इलेक्शन का दौर चल रहा है, ये बातें तो आपको पता ही हैं। यहाँ पर अगले एक दो सप्ताह में जो बात बोली गई इसको आप ढंग से अगर पढ़ेंगे तो इसमें ये लिखा हुआ है कि अगले एक दो हफ्ते में 1.45 लाख लोगों को नौकरी दी जाएगी। और ये बात हो रही है ग्रुप डी और एनटीपीसी की। एक लाख तीन हज़ार पद ग्रुप डी के हैं और लगभग पैंतीस हज़ार पद आपके एनटीपीसी के हैं, अराउंड वही एक लाख चालीस हज़ार के करीब ये पद बनते हैं। यहाँ पर बात कही जा रही है कि भाई ग्रुप डी एनटीपीसी वालों को नौकरी दे दी जाएगी, यानी कि सीधा सा मतलब आपको समझना है कि जो प्रोसेस है वो बहुत तेजी से चल रहा है, ठीक है ना। ग्रुप डी का रिजल्ट जैसा मैंने आपको बताया था बीस नवंबर तक आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, तो वो और भी पुख्ता हो जाते हैं इस बयान के बाद, क्योंकि प्रोसेस अगर तेजी चल रहा है तो जल्दी रिजल्ट भी आएगा। दूसरी बात, ntpc का कहीं ना कहीं जो प्रोसेस है वो ग्रुप डी से थोड़ा आगे बढ़ रहा है। जैसा आपने देखा टाइपिंग के रिजल्ट आने शुरू हो गए, तो उसमें प्लस पॉइंट आपका ये निकल रहा है कि जैसे मंत्री जी ने बयान दिया है कि भाई हम अगले एक दो सप्ताह में रिक्रूटमेंट देंगे, तो एनटीपीसी का अगर प्रोसेस पहले हो जाता है तो भी ग्रुप डी वालों को फायदा है, वो लोग पीईटी देने नहीं जाएंगे, तो यानी कि एनटीपीसी वाले स्टूडेंट आपकी रेस से बाहर हो जाएंगे। काफ़ी लोग बोलेंगे कि एग्जाम तो वो दे चुके हैं, बिल्कुल वो एग्जाम दे चुके हैं, कट ऑफ में इंक्लूड हो चुके हैं, लेकिन अगर वो पीईटी में नहीं जाएंगे तो कट ऑफ से बाहर हो जाएंगे, पीईटी के बाद बाकी लोगों को मौका मिल जाएगा। तो यहाँ से दो पॉजिटिव चीज़ें आपकी निकलती हैं। एक तो ये कि प्रोसेस में अगर एक दो हफ्ते का टाइम यहाँ पर बताया जा रहा है, ये रेल मंत्री जी का बयान है, कोई ऐसा वैसा बयान नहीं कि किसी ने भी ऐसे मुंह उठा के बयान दे दिया, रेल मंत्री जी का बयान है। तो इस बयान के अकॉर्डिंग अगले एक दो सप्ताह में रिजल्ट आने के बहुत ज़्यादा चांसेस बन गए हैं, एनटीपीसी का प्रोसेस आगे बढ़ने के बहुत चांसेस बन गए हैं और ग्रुप डी का प्रोसेस आगे बढ़ने के चांसेस बन गए हैं। और इसी से एक तीसरी बात निकल के आती है न्यू रिक्रूटमेंट को लेकर। देखो अभी तक क्या है, एसएससी वगैरह बाकी डिपार्टमेंट में जॉब्स आनी स्टार्ट हो गई, रेलवे ने अभी तक कोई भी हिंट नहीं दिया है। क्यों नहीं दिया? क्योंकि ये पिछली तीन साल वाली भर्ती अभी अटकी हुई है और ये भर्ती अगर एक दो हफ्ते में, कहता हूँ कि तीन हफ्ते में भी अगर निकल जाती है ना, क्लियर इनका प्रोसेस काफ़ी हद तक अगर हो जाता है, तो डेफिनेटली दिसंबर में आपको न्यू रिक्रूटमेंट के जो नोटिफिकेशन है ना रेलवे के, वो देखने को मिलेंगे। A L P, J E, R P F, S I सभी आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी चीज़ें यहाँ से पॉजिटिव निकल के आती है, वो मैंने आपको बता दी है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी न्यूज़ है यूआर की कट ऑफ को लेकर। देखो अगर आप लोग न्यूज़ वगैरह देखते हो तो आपको अच्छे से पता होगा, जब दो हज़ार उन्नीस में ईडब्ल्यूएस का आरक्षण लागू किया गया था तो उस टाइम यहाँ पर जो है केस वगैरह चल गया था कि भाई इस आरक्षण को रद्द किया जाए, ये आरक्षण वैलिड नहीं है। लेकिन आज इसका फाइनल डिसीजन आ चुका है। अभी थोड़ी देर पहले, आधा घंटा पहले ही जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने ईडब्ल्यूएस के आरक्षण को सही ठहराया और ये आरक्षण आगे कंटिन्यू रहेगा। यानी कि जो यूआर वाले स्टूडेंट है ना, जिनका ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बन जाता है या बन जाएगा फ्यूचर में, उनको डेफिनेटली कट ऑफ में रिलीफ मिलेगी। क्योंकि ये बात तो कंफर्म है कि भाई जो यूआर की नॉर्मल कट ऑफ होती है उससे कम ही रहेगी आपकी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ी न्यूज़ है सभी स्टूडेंट के लिए जो यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर पॉसिबल है तो आप ईडब्ल्यूएस का अपना सर्टिफिकेट बनवाएं, अगर आप उसमें एलिजिबल हैं डेफिनेटली आपको यूआर की कट ऑफ में आगे फायदा मिलेगा। तो ये कुछ पॉइंट्स थे, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, मैंने आपको बता दिया। फिर भी आपकी कोई क्वेरी, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें।